इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो friends, आज हम आपको sanjhi Mata ki Katha सुनाएंगे। कहीं कहीं इनको संजा माता भी कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को subscribe कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए हम आपको sanjhi Mata ki Katha सुनाते हैं। प्राचीन समय में एक नगर में एक दंपत्ति रहता था जिनका व्यापार समृद्ध था, परंतु उनके कोई संतान नहीं थी। इसी कारण से वे हमेशा निराश रहते थे। घर की महिला बहुत धार्मिक थी और सदैव पूजा पाठ में लगी रहती थी। वो संतान प्राप्ति के लिए प्रभु से दिन रात विनती किया करती थी। ऐसे ही करते करते दस साल बीत गए। एक दिन वह स्त्री दोपहर के समय प्रभु से प्रार्थना कर रही थी कि अचानक द्वार पर एक साधु हाथ में कमंडल लिए हुए द्वार पर आए। उन्होंने बोला, पुत्री परेशान क्यों हो? उस स्त्री ने उत्तर दिया, बाबा हमारे कोई संतान नहीं है, मुझे आशीर्वाद दो ताकि मेरे घर में बच्चों की किलकारी गूंजे। साधु ने कुछ समय सोचा और बोला, ऐसा करो, पितृपक्ष यानी कि श्राद्ध के बाद अश्विनी के नवरात्र में अपने हाथों से माता का स्वरूप बनाओ और उनकी नौ दिन पूजा करो, माँ तुम्हारी इच्छा संपूर्ण करेगी। उनके कहे अनुसार श्राद्ध पक्ष में महिला ने तालाब से मिट्टी लाकर माँ का स्वरूप तैयार किया। साथ ही शेर, सूरज, चांद इत्यादि बनाकर अमावस्या की रात जब नवरात्रि शुरू होती है, माँ का दरबार गाय के गोबर से दीवार पर सजाया और जौ भी बोए, जौ खुशहाली का प्रतीक है। नौ दिन उसने सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर सुंदर आभूषण पहनकर माँ की पूजा की और हर सायंकाल आसपास की कुंवारी कन्याओं तथा स्त्रियों को बुलाकर माँ का भजन कीर्तन किया तथा यथा योग्य उनको प्रसाद भी दिया। अष्टमी के दिन कन्याओं को बुलाकर हलवा, पूड़ी, चना का प्रसाद यथा योग्य दिया और उपहार दिए। उसकी श्रद्धा और भक्ति देखकर माँ प्रसन्न हुई और प्रकट होकर पुत्र होने का वरदान दिया और कहा, जो भी मेरी नौ दिन मिट्टी का स्वरूप बनाकर पूजा प्रार्थना करेगा, मैं उसकी हर मनोकामना पूर्ण करूंगी। संतानहीन को संतान, कुंवारी कन्याओं को मन चाहा वर और धनहीन को धन की वर्षा करूंगी। माँ के कहे अनुसार उस स्त्री ने पुत्र को जन्म दिया और पूर्ण भाव से अगले नवरात्रों में माँ की पूजा की। जो भी इस कहानी को सुनता और सुनाता है, माँ सांझी उसकी सभी मंगल कामना मनोकामना पूर्ण करती है। बोलो माता सांझी की जय। friends, जो आप ये साँझी माता की मूर्ति का फ़ोटो देख रहे हैं, इसका वीडियो मैं पहले ही अपने इस चैनल पर डाल चुकी हूँ, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो friends, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like कीजिए, share कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए। Bye bye.